Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. इसके पहले हमने स्टार्ट किया था क्या फिजिकल सेटिंग ऑफ इंडिया। उसमें हमने देखा था फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है हमारे इंडिया का, जैसे कि हम उनका लेंथ देखे थे, नॉर्थ टू साउथ क्या है, उसका बॉर्डर किस किस कंट्री से लगता है। हमने एक निमोनिक्स में देखा था बचपन में एमबीए, बचपन में एमबीए मतलब हमने देखा था कि बांग्लादेश के साथ इंडिया का सबसे ज़्यादा बॉर्डर लगता है, उसके बाद चाइना के साथ, उसके बाद पाकिस्तान, उसके बाद Nepal and MBA, Myanmar, Bhutan and Afghanistan. Afghanistan से हमने देखा था कि हमारा जो कश्मीरी पार्ट है तो वो जम्मू कश्मीर का रीजन ना होकर लद्दाख का पार्ट लगता है। उसके बाद हम देखेंगे, आज हम देखेंगे पेनिनसुलर इंडिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ था। पेनिनसुलर इंडिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ था, जैसे कि आपको पता है कि जो पेनिनसुलर इंडिया है वो बहुत ओल्ड पार्ट है, ओल्ड रीजन है हमारी कंट्री का। इसका जो ओरिजिन है वो बहुत ओल्ड है। तो ओल्ड प्लेटू, पेनिनसुलर प्लेटू की old plateau and its origin is very complex and has been sub divide, has been subject to tectonic forces multiple times. मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारा जो पेनिनसुलर इंडिया है वो क्या है, ओल्ड प्लेटू है, और इसका जो ओरिजिन है वो बहुत कॉम्प्लेक्स है, बिकॉज क्योंकि बहुत सारे टेक्टोनिक प्रोसेस काम करते हैं इसके फॉर्मेशन में। Formation started around 3 billion years ago. तो आपको पता लग रहा होगा कि हमारा जो पेनिनसुलर इंडिया है वो कितना पुराना है, कितना ओल्ड है, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारा जो अर्थ का फॉर्मेशन हुआ था वो कब हुआ था, 4.6 बिलियन ईयर्स एगो। तो आपको इससे पता चल रहा होगा कि पेनिनसुलर इंडिया कितना पुराना है, 3 billion years. It was one of the first continental land to be formed. ये एक टाइप का वन ऑफ द फर्स्ट, मतलब ये ऐसा पहला स्ट्रक्चर था जो हमारे अर्थ पे फॉर्म हुआ था। अब हम देखते हैं कि कैसे फॉर्म हुआ है। जैसे कि मैंने आपको जब ओशनोग्राफी पढ़ाया था, ओशन सॉरी जब जोमॉर्फोलॉजी पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि जो हमारा अर्थ है वो पहले कैसा था, पहले वो हॉट मैग्मा की तरह था, हॉट गोला था। तो हॉट गोला था तो क्या, क्या होता है, धीरे धीरे यहाँ पे मैग्मा जो हॉट है तो यहाँ पे इवापोरेशन स्टार्ट होता है, और धीरे धीरे क्या होता है कि इसका आउटर लेयर में एक थीन क्रस्ट का फॉर्मेशन हो जाता है। और जैसे ही थीन क्रस्ट का फॉर्मेशन होता है तो ये जो क्रस्ट होता है वो क्या होता है, वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट होता है। बैड कंडक्टर ऑफ हीट होने की वजह से क्या होता है कि जो हॉटनेस है, जो अर्थ की जो हॉट, हॉट मैग्मा है अंदर में, वो क्या होती है, वो बाहर निकल नहीं पाती। और क्या होता है कि वो बाहर निकलने के लिए क्या फ्रैक्चर करना स्टार्ट कर देते हैं। और फ्रैक्चरिंग की वजह से क्या होता है कि जो मैग्मा है वो बाहर निकलते हैं, और इस तरीके से वो एक टाइप के वोल्केनो के फॉर्म में क्या होता है, बाहर निकलते हैं और बहुत सारे वोल्केनो को फॉर्मेशन करते हैं।
और यहाँ पे हम इस पिक्चर में देख रहे हैं कि यहाँ से हॉट मैग्मा बाहर निकला और जो ये हॉट मैग्मा बाहर निकलता है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं क्रेटॉन। ये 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 जो होलिस्टिक पार्ट है, ये जो पार्ट है, इन सबको मिलके हम बोलते हैं क्रेटॉन। और जहाँ से ये जो लावा निकलता है न्यूक्लियाई, जो कॉन्टिनेंटल न्यूक्लियाई है, जहाँ से वोल्केनो अकर होता है, उसको उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं सिल्ड। ये सिल्ड जो होता है वो ओल्डर पार्ट है, इसका फॉर्मेशन पहले हुआ था। और धीरे धीरे जब ये सिल्ड वेदर्ड होके अपने फ्लैंक में डिपोजिट डिपोजिशन करने स्टार्ट कर देता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं प्लेटफॉर्म। इसको हम क्या बोलते हैं? प्लेटफॉर्म। और प्लेटफॉर्म और सिल्ड मिलके किसका फॉर्मेशन करते हैं? प्लेटफॉर्म और सिल्ड फॉर्मेशन करते हैं, क्रेटॉन का फॉर्मेशन करते हैं। मतलब ये जो टोटल पार्ट है उसको हम बोलते हैं क्रेटॉन। जहाँ पे वोल्केनो फर्स्ट अकर होता है उसको हम बोलते हैं सिल्ड, जो ओल्डर पार्ट होता है, और प्लेटफॉर्म जो होता है in comparison to recent part होता है। किसके कंपैरिजन में? सिल्ड के कंपैरिजन में। तो इस तरीके से क्या होता है कि कॉन्टिनेंटल ब्लॉक्स का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। और आपको पता है कि ये जो फिनोमेना अकर हुआ है कॉन्टिनेंटल ब्लॉक का, क्रेटॉन का जो फॉर्मेशन का जो फिनोमेना हुआ है वो बहुत पुराना है, बहुत पुराना अकरेंस है इसका। और उसके बाद बहुत सारे टेक्टोनिक फिनोमेना अकर होते हैं। <clears throat> And because of many tectonic phenomena, plate tectonic phenomena, क्या होता है कि कॉन्टिनेंटल ब्लॉक्स, ये जो क्रेटॉन है वो क्या होते हैं, एक दूसरे से कोलाइड हो जाते हैं और कोलाइड होके एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। लेकिन ये जुड़ते हैं पर फिर भी वहां पर क्या होता है, एक सूचर जोन क्रिएट हो जाता है। किसका फॉर्मेशन होता है? Suture zone. Suture zone का मतलब क्या होता है? सूचर का मतलब होता है वीक जोन होता है। इसका अच्छे से अगर हम इसका एग्जाम्पल देखें तो अपने INDIA में हमें देखने को मिलता है, इंडियन पेनिनसुला को अगर हम ध्यान से देखें तो हमें पता चलता है कि जो हमारी इंडियन पेनिनसुला है वो कई क्रेटॉन्स में बटी हुई है, जैसे कि Dharwar cratons, Bastar cratons, Singhbhum cratons and Bundelkhand cratons. जिसमें अगर धारवाड़ और बस्तर के बीच में देखें तो एक सूचर जोन है जो किसका फॉर्मेशन करती है, जो गोदावरी रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन करती है। बस्तर और सिंहभूम क्रेटॉन के बीच में कौन से रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन होता है? महानदी रिफ्ट वैली का फॉर्मेशन होता है। उसी तरह से बुंदेलखंड क्रेटॉन और धारवाड़, बस्तर और सिंहभूम क्रेटॉन के बीच में हमें किसको देखने को मिलता है? नर्मदा और तापी, देख नर्मदा और Tapi rift valley western part में देखने को मिलता है और ईस्टर्न पार्ट में हमें देखने को मिलता है दामोदर रिफ्ट वैली को।
तो आई होप आप लोगों को जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया का फॉर्मेशन कैसे हुआ है उसका ओवरव्यू समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्रेटॉन क्या होता है, सिल्ड और प्लेटफॉर्म का पार्ट है, और सिल्ड क्या है, ये older part. And through several tectonic feature laid the present peninsular India. Relief of the peninsula can be ensured by the flow of the river. तो अब हम रिलीफ किसी भी जगह का रिलीफ हमें कैसे पता चलता है, उसका स्लोप कैसे पता चलता है? तो उसका रिलीफ पता करने के लिए अगर रिलीफ इसका ऐसे होगा तो जो भी वाटर का फ्लो होगा, जो भी रिवर फ्लो होगा, वे कहाँ ऊपर से नीचे होगा। तो रिलीफ का सबसे अच्छा पता करने का तरीका क्या होता है, वहाँ से रिवर कैसे फ्लो करती है। तो अगर हम पेनिनसुलर इंडिया में देखें तो नॉर्दर्न पार्ट में हमें क्या देखने को मिलता है, इन नॉर्दर्न पार्ट स्लोप कहाँ पे है, स्लोप नॉर्दर्न साइड में है। In north eastern part slope किधर है, ईस्टर्न साइड है, एंड साउथ में स्लोप साउथ ईस्ट और ईस्टर्न पार्ट में। इस तरीके से हमें देखने को मिलता है कि अगर नॉर्दर्न पार्ट में देखें तो इसका स्लोप कैसे देखा, नॉर्थ है। नॉर्थ स्लोप होने का हमें कैसे पता चलता है, क्योंकि यहाँ से पेनिनसुलर इंडिया से बहुत सारी रिवर जो होती हैं, जैसे कि सिंध, केन, बेतवा, इनका जो ओरिजिन होता है वो कहाँ पे होता है, पेनिनसुलर प्लेट्यू पे होता है। लेकिन ये कहाँ पे फ्लो होती है, गैंगेटिक प्लेन में फ्लो करती हैं। ये हिमालयन रिवर सिस्टम का पार्ट बन जाती है। क्यों? क्योंकि इनका जो है रिलीफ नॉर्दर्न है। उसी तरीके से अगर हम ईस्टर्न साइड का देखें, नॉर्थ ईस्टर्न साइड का देखें, तो हमें रिलीफ कहाँ देखने को मिलता है, ईस्टर्न, क्योंकि यहाँ पे महानदी, गोदावरी, पेनार, पलार, कावेरी, वैगई, ये सारे रिवर्स किधर फ्लो करते हैं, इधर अरेबियन सी में इनका क्या होता है, ड्रेनेज होता है, ड्रेनिंग होता है। उसी तरीके से अगर हम देखें लूनी और साबरमती का किधर होता है, वेस्टर्न पार्ट में। ये नॉर्थ वेस्टर्न रिवर है और इनका कहाँ पे होता है, वेस्टर्न पार्ट में। ओके फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। नेक्स्ट देखते हैं अरावली रेंज के बारे में। अरावली रेंज भी आपको पता होगा क्या है ये, ये भी पेनिनसुलर इंडिया का ही एक्सटेंडेड पार्ट है। तो ये अरावली क्या है, अरावली मेनली क्या है, ओल्ड फोल्ड माउंटेन है, नियर टू पेनी प्लेन स्टेज। जो अरावली रेंज है वो क्या है, वो नियर टू पेनी प्लेन स्टेज, मतलब वो इतनी ओल्ड है कि वो अपने पेनी प्लेन स्टेज पे पहुंच गई है। आपने पढ़ा होगा कि जो, जो माउंटेन एरिया, जो हिल्स रीजन होते हैं वो कहाँ से, यूथ मिच्योर से कहाँ पे जाते हैं, ओल्ड स्टेज में जाते हैं। तो ओल्ड स्टेज में जाते हैं तो वो जो स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं वो किसका फॉर्मेशन करते हैं, पेनी प्लेन का फॉर्मेशन करते हैं।
पेनी प्लेन एक टाइप का फ्लैट सरफेस होता है, वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, बहुत ज़्यादा उसमें रिलीफ, बहुत ज़्यादा हाइट नहीं मिलती है। इसका अरावली का हाईएस्ट पीक अगर देखा जाए तो क्या है, गुरु शिखर है, जो सदर्न पार्ट ऑफ अरावली में मिलता है। ये जो अरावली है ना, ये ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है, अर्थ सरफेस का ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है। और इसका जो फॉर्मेशन हुआ है वो टू स्टेप्स में हुआ है। फर्स्ट टाइम जो अरावली का फॉर्मेशन हुआ था ये 2.1 बिलियन ईयर्स एगो हुआ था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो अरावली का जो फर्स्ट फॉर्मेशन हुआ था वो कितना ओल्ड है। सेकंड जब इसका फॉर्मेशन हुआ था तो वो कब हुआ था, 700 years billion years ago. 700 उसको हम क्या बोलते हैं, दिल्ली ओरिजिन भी बोलते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अरावली का जो एक्सटेंशन है वो कहाँ तक है, दिल्ली तक है। In quaternary it also experience rejuvenation as mountains. Quaternary period में इसका फिर से रिजुविनेशन होता है एज ए माउंटेन। अरावली के बारे में क्या, ये एक ओल्ड फोल्ड माउंटेन भी है, ये फॉल्ट माउंटेन है और ये रेसिडुअल माउंटेन भी है। रेसिडुअल माउंटेन उसको बोलते हैं जिसका फॉर्मेशन क्या हो, पीरियड लॉन्ग इरोजन के बाद उसका फॉर्मेशन हुआ हो, रॉक्स। अब हम अरावली के रॉक्स के बारे में जान लेते हैं कि ये इसका जो रॉक का जो नेचर है वो कैसा है। इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स है, forms core of the Aravalli. जो अरावली का जो कोर है ना वो क्या है, इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक है, representing batholith and related metamorphosis. Batholith वाला जो पार्ट है वो हाईएस्ट पार्ट, हाईएस्ट जो पार्ट है वो क्या है, वो बैथोलिथ है। और हाईएस्ट पार्ट क्या है, अबू हिल्स है। Highest part is Abu hills, लेकिन हाईएस्ट पीक इज गुरु शिखर। ये अरावली के स्ट्रक्चर में कुछ ऐसा है। Further north they divided into fan shaped ridges and breaks the monotonicity of Indus Ganga and give expression of extension of Aravallis. Aravalli का स्ट्रक्चर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और यहाँ पे ऐसा है फैन शेप टाइप का। तो सदर्न पार्ट क्या है अरावली का, सदर्न पार्ट जो अरावली का है वो क्या है, ब्रॉड है and higher due to which they even intercept greater precipitation. और ये ब्रॉडर होने की वजह से क्या होता है, ये ग्रेटर प्रेसिपिटेशन को इंटरसेप्ट करते हैं। मतलब जो सदर्न अरावली है वहाँ पे प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होता है in comparison to northern Aravalli. और जहाँ पे प्रेसिपिटेशन ज़्यादा होगा तो वो एरिया क्या होगा, फॉरेस्टेड होगा। And moving moving northward their altitude declines and they become narrow. और जैसे ही वो नॉर्थवर्ड मूव करते हैं तो क्या होता है, उनकी अल्टीट्यूड जो होती है वो डिक्लाइन करती है। और फर्दर जब नॉर्थ नॉर्थ जाते हैं तो क्या होता है, दे डिवाइडेड इनटू फैंस। ऐसे स्ट्रक्चर में वो क्या हो जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं। वो एक्सट्रीम नॉर्थ के यहाँ पे लो रिजेस होती है। और ये कौन कौन सा पार्ट है, जो फैंस पार्ट है अरावली का, वो कहाँ पे देखने को मिलते हैं, दिल्ली और हरियाणा रीजन में, ठीक है। और ये क्या ऐसे ऐसे लगता है कि उनका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन कहाँ पर हो गया है, उनका एक्सटेंशन इंडस गंगा रीजन में हो गया है। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये अरावली वाला कंसेप्ट, अरावली पेनिनसुलर प्लेटू का कैसे फॉर्मेशन हुआ, उसका क्या फीचर है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, आप लोगों को समझ आया होगा। नेक्स्ट हम मालवा प्लेटू से स्टार्ट करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye, good night.